हेलो गाइस, मैं हूं सर्वेश और आप देख रहे हैं न्यूज़ टिप। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे यूआईडीएआई ने नए टाइप का फॉर्म अब उपलब्ध करा दिया है इनरोलमेंट करने के लिए या अपडेट करने के लिए, और इस फॉर्म में कुछ बदलाव किया गया है। ये दो प्रकार के फॉर्म है। पाँच वर्ष से 18 वर्ष तक के बीच के नागरिकों का जो आधार अपडेट या इनरोलमेंट किया जाएगा उसके लिए अलग फॉर्म दिया गया है, और 18 वर्ष से ऊपर के लोगों का आधार इनरोलमेंट या अपडेशन करने के लिए दूसरा फॉर्म दिया गया है। इन दोनों फॉर्म के बारे में बात करेंगे कि क्या-क्या बदलाव हुआ है और आप फॉर्म को कैसे भरना है। बस आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, ताकि ऐसे तमाम सारे इन्फॉर्मेटिव और अपडेटेड वीडियो हम आपके लिए लाते रहें। तो आइए शुरू करते हैं। तो गाइस जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, Aadhaar enrolment update form child 5 to 18 year, मतलब ये जो माइनर होते हैं यानी कि एडल्ट जो लोग नहीं होते हैं, उससे पहले अगर आधार इनरोलमेंट या अपडेट करवाना चाहते हैं तो उसके लिए ये फॉर्म यूआईडीएआई ने दिया है। इसमें आप देखें तो यहाँ पे आपको इस फॉर्म को भरने के लिए न्यू इनरोलमेंट करना है। अगर आपको यानी कि, आ, आपके पास आधार नहीं है तो न्यू इनरोलमेंट पे टिक कर लेंगे, और अगर आपको अपडेट करना है तो अपडेट वाले ऑप्शन पर टिक करेंगे। यानी दो में से एक ही ऑप्शन पे आपको टिक करना है, या तो इनरोलमेंट के लिए ये फॉर्म यूज किया जाएगा या अपडेट के लिए। और फिर यहाँ पे आपको दूसरे ऑप्शन में रेजिडेंट, इंडियन रेजिडेंट या नॉन इंडियन रेजिडेंट, अगर आप भारतीय नागरिक हैं तो ये टिक करेंगे। अगर आप भारतीय नागरिक नहीं हैं, कोई विदेशी व्यक्ति हैं, दूसरे देश के कंट्री के कोई लोग आधार बनवाना या अपडेट करवाना चाहते हैं एनआरआई में, तो इस ऑप्शन को टिक करेंगे। वैसे ज़्यादातर रेजिडेंट जो होते हैं ना वो इंडियन ही होते हैं, उनके आधार में ही काम करना होता है। तो आप अगर ऑपरेटर हैं तो ज़्यादातर आपको रेजिडेंट इंडियन पे आपको टिक करने लेना रहेगा। इसके बाद तीसरे पॉइंट में आ जाते हैं, इन केस ऑफ अपडेट। अगर आधार अपडेट किया जाना है तो यहाँ पे उनके पास पहले से ही आधार नंबर होगा, वो आधार नंबर यहाँ पे 12 डिजिट का आपको यहाँ पे लिख देना है। आधार नंबर होता है रेजिडेंट का, इसमें कंप्लीट आप भर लेंगे। और उसके बाद में किस टाइप का अपडेट किया जाना है वो आपको यहाँ पे टिक करना है। बायोमेट्रिक अपडेट या मोबाइल नंबर का अपडेट करना है, डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस जो है ये पहले के फॉर्म की तरह ही है। और इस फॉर्म में देखें तो एक नई चीज आई हुई है, डॉक्यूमेंट अपडेट या लैंग्वेज अपडेट। अभी आपने देखा होगा आप डॉक्यूमेंट अपडेशन का भी काम स्टार्ट हो गया है, और डॉक्यूमेंट अपडेशन के लिए जो पिछला फॉर्म था उसमें कोई ऑप्शन नहीं था, इस फॉर्म में ये ऑप्शन दे दिया गया है। अगर कोई रेजिडेंट केवल डॉक्यूमेंट अपडेट करवाना चाहते हैं अपने आधार में तो डॉक्यूमेंट अपडेट वाले ऑप्शन पर आपको टिक कर देना है और अपडेट को टिक कर लेना है, उनका आधार नंबर लिख करके, और आगे बढ़ जाना है, उनका नेम लिखना है और बाकी कुछ नहीं लिखना है, नीचे सिग्नेचर करके उनका डॉक्यूमेंट अपडेट कर देना है और आधार नंबर और नेम केवल भर देना है आपको इसमें। और सेम डॉक्यूमेंट उनका होना चाहिए, वही डॉक्यूमेंट आप जो स्कैन करेंगे वो भी ओरिजिनल होना चाहिए। रेजिडेंट को ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपके सेंटर तक लाना होगा, या अगर आप एक रेजिडेंट हैं, आप निवासी हैं, तो आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आपको अपना ओरिजिनल दस्तावेज आधार सेंटर तक लेके जाना होगा, आपको अपना नाम भरना होगा और डॉक्यूमेंट अपडेट वाले ऑप्शन पर टिक करना होगा। लेकिन अगर इसे इस फॉर्म को आधार अपडेशन के लिए यूज किया जा रहा है तो फिर डॉक्यूमेंट अपडेट पर आप टिक नहीं करेंगे, सीधा आधार नंबर लिखेंगे, किस टाइप का अपडेशन है वो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। अगर बायोमेट्रिक अपडेट करना है यानी कि फोटो वगैरह चेंज करना है, फिंगरप्रिंट नहीं पकड़ रहा है तो बायोमेट्रिक अपडेट पर टिक करेंगे और फिर इसे अपडेट करवाएंगे। या इसके अलावा अगर डेमोग्राफिक अपडेट है जैसे mobile number, date of birth, address, name, gender, email ID, क्या चेंज करना है वो यहाँ पे आप टिक कर लेंगे उसके हिसाब से और फॉर्म में आगे बढ़ जाएंगे। इसी प्रकार से थोड़ा नीचे देखेंगे, यहाँ पे है name as per P O I P O R document, यानी प्रूफ ऑफ रेजिडेंट जो आपके पास डॉक्यूमेंट आप लेकर के आ रहे हैं या प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी, उसमें जिस तरह से नाम लिखा हुआ है इस वाले कॉलम में रेजिडेंट का नाम लिखना है। यानी कि मान लो मैं अपने लिए बनवाना चाहता हूं तो यहाँ पे, लेकिन गाइज इस फॉर्म से तो मैं बनवा नहीं सकता क्योंकि मैं तो 18 प्लस हूँ, 18 प्लस के लिए ये फॉर्म नहीं है, लेकिन फिर भी एग्जाम्पल के लिए मैंने ये नाम आपके लिए लिख दिया है। और फिर आप यहाँ पे जो 5 नंबर है birth registration number as per birth certificate with name, आप बर्थ रजिस्ट्रेशन नंबर आपका जो सर्टिफिकेट मिलेगा उसमें बर्थ रजिस्ट्रेशन नंबर होगा वो आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। और फिर आपको जेंडर में मेल या फीमेल, जो भी लड़का या लड़की है उसके हिसाब से मेल फीमेल यहाँ पे आपको लिख देना है। और फिर एज, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ उनका आपको कंप्लीट भर देना है, या अगर आप एक निवासी हैं तो ये फॉर्म आपको खुद से भरना होता है। आप यहाँ पे अपना जन्म तिथि दर्ज करेंगे अपने बच्चे का, जो अट्ठारह, जो 5 साल से 18 साल के बीच के लोग हैं उनके लिए ये फॉर्म है। और इसको अगर आप कंटिन्यू करेंगे तो फिर नेक्स्ट देखेंगे 8 नंबर पे। अब बात कर लेते हैं 8 नंबर के एच ओ एफ बेस जो इनरोलमेंट अगर आप कर रहे हैं, एच ओ एफ बेस का मतलब होता है माता या पिता को आना पड़ेगा आधार इनरोलमेंट सेंटर तक, उन दोनों में से किसी एक को अपना बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन करना होगा और आधार दोनों का लेकर के आना होगा। जिस भी बच्चे का आधार बनाया जा रहा है उनके माता पिता दोनों का आधार रिक्वायर्ड होगा। In case any one of the parent is not available, मतलब दोनों में से अगर कोई एक पेरेंट नहीं है तो उसका रीजन यहाँ पे मेंशन करना होगा, और लेकिन एक को तो मैंडेटरी आना पड़ेगा, उनका आधार ला करके आधार नंबर यहाँ पे मेंशन करना होगा। तो यहाँ पे माता का नाम, यहाँ पिता का नाम लिख लेंगे और यहाँ पे माता का आधार नंबर और पिता का आधार नंबर दोनों आप लिख देंगे। इसके बाद in case of both parent are not available, किसी किसी कंडीशन में ऐसा हो सकता है कि बच्चा अनाथ हो, कोई ना हो, माँ बाप ही ना हो, उनका भी आधार बनना है किसी तरीके से, किसी किसी कंडीशन में ऐसा हो जाता है, तो वहाँ पे गार्जियन के अंडर में भी बनाया जा सकता है, जो बच्चे को गोद ले ले, या मान लीजिए बच्चे के मामा हैं या कोई और घर में रिलेटिव्स हैं उनके, तो उनके अंडर में अगर उस बच्चे का आधार बनाया जा रहा है तो वो गार्जियनशिप में आधार बनवा सकते हैं, लेकिन उनको जाकर के बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन करना होगा और मेंशन करना होगा रीज़न कि माँ बाप उनके कहाँ हैं, हैं नहीं हैं, उनका क्या, उनके बारे में भी पूरा डिस्क्रिप्शन आपको देना होगा आगे। तो ये चीज़ें आपको यहाँ लिख देना है। अगर गार्जियन बेस पे बना रहा है, in case of both parent are not available, मतलब अगर ये दोनों नहीं हैं तो यहाँ पे गार्जियन का नाम लिखा जाएगा और गार्जियन का आधार नंबर यहाँ पे मेंशन करना होगा। अब बात कर लेते हैं 9 नंबर की, यानी कि अगर डॉक्यूमेंट बेस पे आप एनरोलमेंट कराना चाहते हैं, If H O F guardian is not available and right name of the document produced as, अगर मान लीजिए उस बच्चे के पास माता पिता या कोई नहीं है, उपलब्ध नहीं है और उन्हें डॉक्यूमेंट बेस पे इनरोलमेंट करवाना है, तो फिर प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में उनको डॉक्यूमेंट सबमिट करना होगा, उसका यहाँ पे नेम लिखना होगा और यहाँ पे प्रूफ ऑफ एड्रेस के रूप में भी उनको एक डॉक्यूमेंट प्रेजेंट करना होगा और प्रूफ ऑफ बर्थ में भी यहाँ पे उनको डॉक्यूमेंट प्रेजेंट करना होगा। ये डॉक्यूमेंट की लिस्ट क्या होती है, यूआईडीएआई के वेब पोर्टल पे जाकर के आप list of supported document search करके डाउनलोड कर लेंगे। मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट का लिंक दे दूंगा, वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद आप अपना पूरा कंप्लीट एड्रेस लिखेंगे और फिर थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। दस नंबर की बात करेंगे, डेमोग्राफिक डॉक्यूमेंट अपडेट। अगर मान लीजिए बाय the way केवल डॉक्यूमेंट अपडेट करने की बात थी, तो यहाँ पे जो भी डॉक्यूमेंट, जो भी चीज़ें आप अपडेट करना चाहते हो वो सारा कुछ यहाँ पे आप कंप्लीट भर दोगे। जैसे मोबाइल नंबर है या एड्रेस आपको अपडेट करना है तो वो सारा चीज़ लिख दोगे। अगर डेमोग्राफिक डाटा अपडेट होना है तो फिर पीओआई में क्या डॉक्यूमेंट लगा रहे हो, डीओबी में क्या डॉक्यूमेंट लगा रहे हो, या प्रूफ ऑफ एड्रेस में क्या लगा रहे हो, प्रूफ ऑफ रिलेशनशिप में क्या लगा रहे हो। अगर आप एच ओ एफ बेस पे अगर आप अपडेशन करवाना चाहते हो आधार में तो, तो आपको अगर इस फॉर्म से केवल आपको अपडेट करने का काम करना है, यानी कि डेमोग्राफिक डेटा अपडेट करने का काम करना है, तो फिर आपको ये दस नंबर वाला पॉइंट फिल करना है और पूरा एड्रेस वगैरह जो चीज़ें हैं वो कंप्लीट भर देना है। और अगर केवल नेम चेंज करना है या नेम में संशोधन करना है आधार में, तो इस फॉर्म में केवल नेम भरना ही ज़रूरी है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि केवल आपको नेम में सुधार करना है और पूरा फॉर्म आप कंप्लीट भर रहे हो। रिक्वायर्ड चीज़ों को भरने की ज़रूरत है, जो चीज़ें आधार में अपडेट होनी है वही चीज़ भरने की ज़रूरत है। इस पे भी कई बार ऑपरेटर या रेजिडेंट निवासी कंफ्यूज होते हैं, तो ये चीज़ें भरना है। मान लीजिए मोबाइल नंबर आपको अपडेट करना है तो आधार फॉर्म में आप मोबाइल नंबर भर दीजिए, लेकिन नेम का भरना इंपॉर्टेंट होता है। आधार नंबर और नेम तो आपको हर हाल में भरना है फॉर्म में, और उसके बाद जो चीज़ें अपडेट करनी है उसे आपको भरना ज़रूरी होता है। ये सारा कुछ करने के बाद आप थोड़ा नीचे आएंगे, यहाँ पे देखेंगे वेरीफायर जो होंगे वो डॉक्यूमेंट्स को देख करके वेरीफाई कर देंगे। आप एप्लीकेंट जो होंगे वो अपना सिग्नेचर करेंगे और सिग्नेचर आप पेरेंट या गार्जियन जो एच ओ एफ बेस पे जब आप आधार बनवाओगे तो यहाँ पे गार्जियन या पेरेंट्स जो होंगे उनको यहाँ पे सिग्नेचर करना होगा। तो गाइज ये फॉर्म आपको पाँच वर्ष से लेकर अट्ठारह वर्ष तक के लोगों का या नागरिकों का अगर आप आधार अपडेट करना चाहते हैं या एनरोलमेंट करना चाहते हैं तो इस्तेमाल करना है। अगले वीडियो में बात करेंगे कि 18 वर्ष से ऊपर के लोगों के लिए जो फॉर्म यूआईडीएआई ने दिया है उसे कैसे भरना है, उसमें भी कंप्लीट गाइड करूंगा मैं आपको। तो आशा करता हूं ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।